जितने लोग भी loco pilot एग्जाम को लेकर तैयारी कर रहे हैं उनके साथ कम से कम इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। सीधा सीधा अगर बोलूं ना तो जो नोटिफिकेशन निकला निकाला जाएगा या निकला है शॉर्ट नोटिफिकेशन छप्पन सौ छियानवे वैकेंसीज का loco pilot का, ये तो किसी के गले पच नहीं रहा है और कोई भी छात्र जो तैयारी कर रहा है इस नोटिफिकेशन को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। छात्र छोड़ो, कोई भी टीचर भी इस नोटिफिकेशन को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। छात्र छोड़ो, टीचर छोड़ो, जो loco pilot का संघ है, एसोसिएशन है, जो यूनियन है ना, वो भी आज सुबह इस नोटिफिकेशन को नकार चुकी है। उनका भी कहना है कि जो छप्पन सौ छियानवे वैकेंसीज निकला है ये बिल्कुल बेकार है। उनका कहना है अभी जितने वर्तमान में loco pilot रेलवे में हैं उनके ऊपर बहुत प्रेशर है काम करने का, 18-18 घंटा काम कराया जा रहा है, जबकि जो रेलवे का वैकेंसीज निकलना चाहिए था उनके अनुसार, according to loco pilot association, उनके अनुसार साढ़े सोलह हजार से अधिक वैकेंसी आना चाहिए उनके अकॉर्डिंग। अगर सारा जोन जो रिपोर्ट अगर दे अपना तो सरकार हड़बड़ी में निकाल दी है। तो इस नोटिफिकेशन को कोई स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। और सिंपल बात और जेन्युइन बात, जिसको कोई भी अनपढ़ आदमी भी अगर इस मैटर को अच्छे से समझेगा ना, वो भी बोलेगा एकदम जायज मांग है और सरकार को मानना ही चाहिए, ऐसा कोई हड़बड़ी नहीं है। ऐसा भी नहीं है कि रेलवे में जो है loco pilot के लिए जो है वो पद खाली नहीं है, पद खाली भी है। और ये हम नहीं बोल रहे, कोई टीचर छात्र नहीं बोल रहा है, ये जो बात बोल रहा है संघ बोल रहा है कि पद खाली है, बहुत सारा पद खाली है, एक एक loco pilot से प्रेशर के अंदर काम कराया जा रहा है। तो मतलब पद खाली है तो पहला मांग यही निकल कर आता है कि जो वैकेंसी जारी की गई है वो भी छह साल के बाद, किसी के गले पच नहीं रहा है, कम से कम उसमें जो है ना वैकेंसीज में बढ़ोतरी की जाए, और वो भी दो तीन हजार नहीं, साढ़े सोलह हजार तो सिर्फ loco pilot एसोसिएशन का बोलना है, कम से कम पच्चीस तीस हजार वैकेंसीज आना ही चाहिए, क्योंकि दो साल से तीन साल से हम लोग सिर्फ यही सुन रहे हैं सरकार के अनुसार अलग अलग मंत्रालय के द्वारा कि अढ़ाई लाख पद खाली है, तीन लाख पद खाली है, उसमें आप पांच हजार वैकेंसी देते हैं, तो ये कहां से जायज है? तो पहला मांग तो यही है, सिंपल बात बोल रहा हूं कि वैकेंसीज इंक्रीज की जाए। दूसरा जो मांग है, जो नोटिफिकेशन, शॉर्ट नोटिफिकेशन बोल लो, जो जारी किया गया सरकार के द्वारा, ऑफिशियल साइट पर भी, जोन पर भी आ चुका है, आपने देखा भी होगा, उसमें जो है ना वैकेंसीज में जो है वो टेक्नीशियन का पोस्ट जो है वो गायब कर दिया गया है। तो जो वैकेंसीज आएगा उसमें टेक्नीशियन का पोस्ट क्यों नहीं डाला गया, इसका कम से कम क्लैरिफिकेशन तो दो ही दो, और पोस्ट भी कम से कम आना चाहिए। इसका मतलब यह है रेलवे में टेक्नीशियन का पोस्ट खाली, मतलब खत्म कर दिया गया, जबकि टेक्नीशियन का जो भी तैयारी करते हैं रेलवे का, उनको पता है टेक्नीशियन का काम क्या होता है बाबू, एसी वगैरह जितना ऑफिस में सब वो लोग, जो बंदे रिटायर हो रहे हैं।
टेक्नीशियन डिपार्टमेंट के, उनके जगह पर काम कर कौन रहा है आखिर? जबकि हम लोग सुन रहे हैं हमेशा ये रेल खुला तो ये नया रेल चालू है, इस यहाँ चालू है, इस स्टेशन से उस स्टेशन को रेल जोड़ेगी, मतलब जो नए नए ट्रेन खोल रहे हैं टेक्नीशियन की जरूरत है, वैकेंसीज बढ़नी चाहिए। और जो रिटायर हो रहे हैं बंदे इस पोस्ट पे, वो पोस्ट खाली है, उस पोस्ट का क्या? तो पहला, दूसरा हमारा डिमांड है कि टेक्नीशियन का पोस्ट आना ही चाहिए, और ये भारी मात्रा में, क्योंकि ये एक राज्य का, एक जिला का बात नहीं है, ये बात हो रहा है ऑल ओवर इंडिया। अगर ऑल ओवर इंडिया की बात करें तो टेक्नीशियन के पोस्ट में कम से कम 10-15 हजार पोस्ट तो आना ही चाहिए, वो भी छह साल के बाद। छह साल के बाद आप वैकेंसीज निकाल रहे हैं, उसके ऊपर बोल रहे हैं टेक्नीशियन का पोस्ट ही नहीं है, किसी के गले नहीं पच रहा है। तो सेकेंड डिमांड तो ये है। थर्ड डिमांड अपना क्या है? थर्ड डिमांड जो है ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको मैं बोल रहा हूं वेरी, मतलब ये तो मतलब मानना ही चाहिए। छह साल के बाद वैकेंसीज आया और ये बस तीन मांग है। छह साल के बाद भर्ती आ रहा है, जो बच्चा भी, कितने सारे बच्चे हैं, कितने सारे बच्चे, मतलब लाखों में संख्या है जो 18 में एग्जाम दिए थे, ऐसे लाखों में संख्या है बाबू जिनका रिजल्ट ना 0.5 से एक नंबर से दो नंबर से रह गया। अब जितने बच्चे का इतने नंबर से रह जाता है, इसका मतलब ये नहीं कि वो बच्चा नकारा है या वो मेहनत नहीं किया। भैया मेहनत किया, किस्मत साथ नहीं दिया, तो किस्मत हर इंसान को दोबारा मौका देती है। तो वो दोबारा मौके की आस में दुनिया भर का छह साल से हर जगह नोटिफिकेशन पढ़ रहा है, तैयारी कर रहा है, एएलपी में वैकेंसीज आएगा आएगा आएगा, तैयारी में लगा हुआ है। छह साल अपना जिंदगी का सब कुछ छोड़कर तैयारी में लगा हुआ है। वैकेंसीज बीस में आएगा, इक्कीस में आएगा, दो साल तो कोरोना चला गया आपका, बाईस में आएगा, तेईस में आएगा, मतलब सरकार अत कर दी। वैकेंसीज कब लाई? चौबीस में। अब वो बच्चा जो बच्चा कुछ नंबर से नहीं निकाल पाया था अट्ठारह में वैकेंसीज, वो कहीं का रह गया है। ईमानदारी से सोचो आप सभी, वो बच्चा जो है जो नहीं निकाल पाया था चंद नंबर से, वो कहीं का रह गया है। सोचो एक बार दिल पर हाथ रखकर, तो उस बच्चे को एक मौका तो कम से कम मिलना ही चाहिए। और ये मौका कब मिलेगा बाबू? छह साल बहुत होता है, बहुत होता है। मान लो ऐसे कितने सारे, मतलब मैं बोलूं ना ईमानदारी से, तो सेवेंटी से एट्टी परसेंट कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका उम्र पच्चीस से अट्ठाईस साल के अंदर है, जो ना loco pilot की तैयारी करते हैं। सत्तर से अस्सी परसेंट कैंडिडेट ऐसे हैं। अब मान लो जो बच्चे का उम्र इतना है, छह साल के बाद बाहर ही निकालेंगे और आप एज का जो क्राइटेरिया दिए गए हैं वो बताया गया है अट्ठारह से तीस साल, तो ऑटोमेटिक वो बच्चा छह साल के बाद बहाली के बाद वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, वो फॉर्म फिलअप ही नहीं कर पाएगा। क्या गलती बोल रहे हैं? छह साल कुछ कहाता है, जिंदगी का छह साल वो इस आस में दे दिया कि फॉर्म आ जाएगा, कल आएगा, परसों आएगा, फॉर्म आया आई नहीं, आया भी तो छह साल के बाद, वो भी भर्ती ऊंट के मुंह में जीरा के बराबर। तो कम से कम तीसरा जो डिमांड है अपना वो ये है, एज में कम से कम छूट मिलना चाहिए, वो भी एक दो साल नहीं, कम से कम तीन साल तो वैकेंसीज बाबू मिलना ही चाहिए। और देखो सबसे बड़ी बात है ना, एक राज्य के एग्जाम को भी ले लेना, बिहार में अभी अभी बिहार में टीचर की नियुक्ति हुई, ठीक है, आपको पता है दो चरण में एक एक लाख भर्ती जो है वो नियुक्त करवा दी गई एग्जाम लेकर। उसके बाद जिन बच्चे का एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर से रह गया था, उस बच्चे को कट ऑफ कम कर कर कंप्लीमेंट्री के तरह तहत जो है ज्वाइनिंग कराया जा रहा है। वहां पर चौदह पंद्रह हजार बच्चे ऑटोमेटिक ज्वाइन हो जा रहे हैं। तो चलो एक राज्य में सप्लीमेंट्री के तहत जो बच्चे कट ऑफ इतना नंबर से रह गया था, कट ऑफ कम कर कर उन बच्चों को और ज्वाइनिंग कराया जा रहा है। तो फ्री में तो चौदह पंद्रह हजार वैकेंसीज एक राज्य दे दे रही है दो लाख बहाली देने के बाद। और आप एक all over India, pan India जिसको बोलते हैं हम लोग, पूरे भारतवर्ष में आप बहाली निकाल रहे हैं, वो भी किस क्षेत्र में? अगर आप किसी डिपार्टमेंट में, किसी ऑफिस में निकालते हैं समझ में आता। रेल, इंडियन रेलवे बोलते हैं, विश्व की चौथी नंबर सबसे बड़ी रेल है बोला जाए तो, उसमें आप बहाली कितना निकाल रहे हैं? उसमें निकाले पांच हजार। शर्म, मतलब शर्म होना चाहिए कि पांच हजार बहाली किस मुंह से हम बच्चों के बीच में लेके जा रहे हैं। हमारी सरकार बोलते हैं विकास सरकार, युवाओं की सरकार, युवाओं की सरकार यही है कि आप छह साल में पांच हजार बहाली निकाल रहे हैं, वो भी रेलवे सेक्टर में। तो तीन डिमांड जो है वो बिल्कुल जेन्युइन मानना ही पड़ेगा। पहला तो बहाली बढ़ाओ, दूसरा आप सभी का जो है टेक्नीशियन का पोस्ट क्या हुआ, खत्म क्यों हो गया छह साल में? छह साल में जितने बच्चे रिटायरमेंट हुए, वो पद जो खाली है उनको रेल कौन चलाएगा, वो पोस्ट हुआ क्या? तो टेक्नीशियन का पोस्ट दो। और तीसरा जो है उम्र, ये तीन कम से कम सरकार को बात मानना ही पड़ेगा, वरना आप देख भी रहेंगे बच्चे भारी मात्रा में, आज तो कम से कम तेईस लाख तेईस लाख ट्वीट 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 किया गया। और इसके बाद मतलब पॉलिटिक्स में जितने भी विपक्षी नेता है वो भी सक्रिय हो गए, वो भी आड़े हाथ लिए सरकार को। बाबू देखो चुनाव का समय है, अब यही मौका है, सरकार मानेगी मानेगी बात। अगर आप ज्यादा ज्यादा ट्वीट करोगे ना, सरकार को सुनना ही पड़ेगा। सरकार नहीं चाहती है कि विपक्षी जो दल है वो कम से कम हम पर हावी हो कोई मुद्दा को लेकर, तो अपने मुद्दा को मनवाने का एक यही रास्ता है, ठीक है। तो कम से कम अगर आपको कोई, जितने भी टीचर हैं, अगर वो डिसाइड करते हैं कि ये हैशटैग इस्तेमाल करना है, तो आप लोग पूरा जान लगा दो, मतलब इतना ट्वीट कर दो ना सरकार के कान फट जाए। मैं यही आपसे बोलूंगा। तीन डिमांड आपने देख लिया भी होगा, और इसको कम से कम शेयर करिएगा, किसी से नहीं तो उन बच्चों के साथ जो एएलपी की तैयारी इस बार कर रहे हैं, ठीक है।